Thousands of rockets. Five.
छोड़ दो, मुझे मत मारो। ये शब्द है एक इजरायली लड़की के। बीते दिनों Hamas की ओर से Rocket हमलों के बाद इजरायल और फिलिस्तीन के बीच जंग हो रही है।
Strip into Israel.
शनिवार को इजरायल के दक्षिण छोर से Hamas के लड़ाके देश में दाखिल हो गए।
Militant group.
दक्षिण छोर मतलब गाजा पट्टी। सोशल मीडिया पर कई देश ऐसे वीडियो देखे जा सकते हैं जिसमें Hamas के लड़ाके इजरायली शहरों की सड़कों पर हिंसा गतिविधियों में शामिल होते हैं दिखे हैं। तो बताते हैं आपको कौन है ये Hamas, इसके बारे में आपको पूरी जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Hamas की। ये है Hamas का झंडा, जिसे बहुत कम लोगों ने मान्यता दी है। बता दें कि फिलिस्तीन क्षेत्र का सबसे बड़ा चरमपंथी संगठन है Hamas. Hamas का हिंदी में अर्थ है उत्साह। वैसे इसका पूरा नाम हरकत अल मुकावाम अल इस्लामिया है। इसका मतलब होता है जो भी इस्लाम के खिलाफ हो उसके साथ युद्ध करो। Hamas की स्थापना 1987 में फिलिस्तीनी विद्रोह के दौरान हुई थी। इसकी स्थापना शेख अहमद यासीन ने की थी। इसका आवार मुस्लिम ब्रदरहुड की फिलिस्तीनी शाखा के विस्तार के तौर पर हुआ था। Hamas एक सशस्त्र बल और इजरायल का सशस्त्र विरोध करता है। Hamas के गठन का कारण यह भी है कि फिलिस्तीनियों के नेशनल मूवमेंट से इजरायल और बाकी की दुनिया पर कोई फर्क नहीं पड़ता दिख रहा था। फिलिस्तीन लिबरेशन ऑर्गेनाइजेशन PLO 1960 के दशक से इजरायल के खिलाफ सेना संघर्ष कर रहा था, लेकिन फिलिस्तीनियों को निराशा ही हाथ लगी थी। पीएलओ दो मुद्दों पर इजरायल के सामने कुछ नरम भी पड़ गया था। पीएलओ ने इजरायल को मान्यता दे दी और इसके वजूद को स्वीकार कर लिया। इस तरह उसने आज़ाद फिलिस्तीन का अपना लक्ष्य छोड़ दिया। दूसरी बात यह हुई कि उसने सेना संघर्ष से किनारा कर लिया। उसके सबसे बड़े नेता यासिर अराफात ने शांति और सुलह के जरिए फिलिस्तीनियों की अधिकार हासिल करने की राह चुन ली। निराशा और बदली हुई रणनीति की पृष्ठभूमि से Hamas सामने आया और इसने अपना सेना संघर्ष शुरू कर दिया। पर समय के साथ यह आतंकी संगठन बनता गया। बता दें कि आपको Israel, America, UAE, Canada, Egypt और जापान जैसे देश Hamas को एक आतंकवादी संगठन मानते हैं, जबकि रूस, सीरिया, चीन और ईरान जैसे देश इसको आतंकी संगठन के तौर पर नहीं मानते। ईरान Hamas का समर्थन करता है। अपनी स्थापना के अगले साल उन्नीस सौ अट्ठासी में Hamas ने कहा कि हम फिलिस्तीनियों की आज़ादी के लिए हैं। हालांकि Hamas की सेना विंग का गठन उन्नीस सौ बानवे में हुआ। इसके बाद से Hamas गाए बगाए इजरायल पर आतंकवादी हमले करता रहा। 2007 से Hamas का फिलिस्तीन की गाजा पट्टी पर काबिज है। 2006 में फिलिस्तीनी संसदीय चुनाव में Hamas को भारी जीत मिली। इसके बाद उसका गाजा पट्टी पर शासन हो गया। Hamas Israel राज्य को मान्यता नहीं देता। Hamas की सेना विंग को इज़ अल दीन अल कसम ब्रिगेड कहा जाता है। इसका काम इजरायल में आतंकवादी हमलावरों को भेजना है। Hamas Israel पर अपने हमलों को बदलता रहता है। Hamas Israel जो भी हमला करता है उसे Hamas बदला कहता है। Hamas के लड़ाके इजरायल के खात्मे पर उतारू हैं।
इजराइल इसको एक प्रपंच का नाम देता है। Hamas का कहना है कि मई 2021 में इजराइल ने यरूशलेम में अल अक्सा मस्जिद को, जो कि मक्का मदीना के बाद मुसलमानों के लिए दुनिया का तीसरा सबसे पवित्र स्थान है, को नुकसान पहुंचाया था। इजराइल ने कई दशकों से गाजा पट्टी की घेराबंदी कर रखी है। इसके कारण से वहाँ के लोगों को दवाई और अनाज जैसी आवश्यक वस्तुएं नहीं मिल पा रही है। Hamas का कहना है कि इजराइल अपने हमलों में बुजुर्ग बच्चों और महिलाओं बर्बरता करता है। Hamas इनका बदला लेने के लिए इजराइल पर हमले करता है। आखिर कितने लड़ाके हैं Hamas के पास? Hamas संगठन के पास कितने लड़ाके हैं, इसका ठीक ठाक अंदाज़ा तो नहीं है, लेकिन हाल ही के दिनों में Hamas की रैलियों में हज़ारों की संख्या में लोग इकट्ठा होते हैं। खासकर नौजवानों की संख्या काफ़ी है। कुछ रिपोर्ट्स में Hamas के लड़ाकों की संख्या पचास हज़ार से अधिक बताई गई है। Hamas में आतंकी कलह की बातें भी सामने आती रहती हैं। खासकर साल 1996 में जब हम Hamas की तरफ से इजराइल में एक के बाद एक कई बम धमाके किए गए और 60 इजरायली नागरिकों की जान गई। बता दें कि इजरायली सेना के मुकाबले Hamas भले ही कमज़ोर नज़र आता है, लेकिन उसे नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। बीबीसी के मुताबिक Hamas रॉकेट से लेकर मोर्टार और ड्रोन अटैक जैसी क्षमता से लैस है। Hamas के एलिट यूनिट को कॉर्नेट गाइडेंस एंटी टैंक मिसाइलों का इस्तेमाल करते हुए देखा गया है। यह संगठन ज़्यादातर हथियारों का निर्माण गाजा पट्टी में ही करता है। इजरायल लगातार दावा करता है कि Hamas के पास हथियार बनाने की तकनीक ईरान से आई है। इजरायल लगातार कस, कासम और कुदस 101 मिसाइलों का जिक्र करता है। कहता है कि Hamas के पास इन दो मिसाइलों का ठीक ठाक जखीरा है। कासम मिसाइल 10 किलोमीटर की दूरी तक मार कर सकती है, जबकि कुदस 101 16 किलोमीटर तक मार सकती है। इजरायल का दावा है कि तमाम इस्लामिक मुल्क Hamas को फंडिंग करते हैं। सबसे बड़ा नाम कतर का है। रिपोर्ट्स के मुताबिक अकेले कतर Hamas को एक पॉइंट आठ अरब डॉलर से ज़्यादा की मदद दे चुका है। Hamas के समर्थन दुनिया में ठीक ठाक है और इसे ठीक ठाक डोनेशन दे, देते रहते। धन्यवाद दोस्तों पूरी वीडियो देखने के लिए। अगर आपको ये वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला है तो प्लीज़ इस वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि मैं आपको नई नई वीडियो दिखाता रहूँगा और नई नई जानकारी बताता रहूँगा। धन्यवाद।